Hello friends, welcome back our YouTube channel be on science. Friends, हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ का science का बुक, जिसमें कि फ्रेंड्स हम लोग पढ़ रहे हैं अध्याय बारह विद्युत चैप्टर। फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और हमारे साथ पढ़िएगा आज फ्रेंड्स अब विद्युत धारा का तापीय प्रभाव। तो चलिए बिना देर किए हुए हम लोग शुरू करते हैं अपना बुक। फ्रेंड्स देखिए, बुक में दिया हुआ है, हम जानते हैं कि बैटरी अथवा विद्युत सेल ऊर्जा के स्रोत हैं। सेल के भीतर होने वाली रासायनिक अभिक्रिया सेल के दो टर्मिनलों के बीच विभवांतर उत्पन्न करती है, जो बैटरी से संयोजित किसी प्रतिरोधक अथवा प्रतिरोधकों को किसी निकाय में विद्युत धारा प्रवाहित करने के लिए इलेक्ट्रॉनों में गति स्थापित करता है। ए, ए, हमने अनुभाग बारह दशमलव दो में यह अध्ययन किया है कि परिपथ में विद्युत धारा बनाए रखने के लिए स्रोत को अपनी ऊर्जा खर्च करते रहना पड़ता है। यह ऊर्जा कहाँ चली जाती है? विद्युत धारा जो है बनाए रखने में खर्च हुई स्रोत की ऊर्जा का कुछ भाग उपयोगी कार्य करने, जैसे कि पंखे की पंखुड़ियों को घुमाना में उपयोग होता है। स्रोत की ऊर्जा का शेष भाग ऊष्मा को उत्पन्न करने में खर्च होता है, जो साधित्रों के ताप में वृद्धि करती है। इसका प्रेक्षण प्राय हम अपने दैनिक जीवन में करते हैं। उदाहरण के लिए हम किसी विद्युत पंखे को निरंतर काफ़ी समय तक चलाते हैं तो वह गर्म हो जाता है। इसके विपरीत यदि विद्युत परिपथ विशुद्ध रूप से प्रतिरोधक है, अर्थात बैटरी से केवल प्रतिरोधकों का एक समूह ही संयोजित है, तो स्रोत का ऊर्जा निरंतर रूप से ऊष्मा के रूप में क्षयित होती रहती है। इसे विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। इस प्रभाव का उपयोग विद्युत हीटर, विद्युत इस्त्री जैसी युक्तियों में किया जाता है। प्रतिरोध आर के किसी प्रतिरोधक पर विचार कीजिए जिससे विद्युत धारा आई प्रवाहित हो रही है। मान लीजिए इसके सिरों के बीच विभवांतर भी है, जो कि चित्र बारह दशमलव तेरह में दिखाया गया है। मान लीजिए इसे समय टी में क्यू आवेश प्रवाहित होता है। क्यू आवेश विभवांतर भी से प्रवाहित होने में किया गया कार्य भी क्यू है। अतः स्रोत को समय टी में भी क्यू ऊर्जा की आपूर्ति करनी चाहिए। अतः स्रोत द्वारा परिपथ में निवेशित शक्ति जो है P बराबर भी क्यू बटे टी भी आई। ये जो है समीकरण बारह दशमलव उन्नीस हो गया।
यहाँ देखिए आगे है फ्रेंड्स, अर्थात टी में स्रोत द्वारा परिपथ को प्रदान की गई ऊर्जा P गुना टी है, जो वी आई टी के बराबर है। स्रोत द्वारा खर्च की जाने वाली इस ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? यह यह उष्मा उस यह ऊर्जा उष्मा के रूप में प्रतिरोधक में क्षयित हो जाती है। इस प्रकार किसी अस्थायी विद्युत धारा आई द्वारा समय टी में उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा एच बराबर वी आई टी ओम का नियम समीकरण बारह दशमलव पाँच लागू करने पर हमें प्राप्त होता है। एच बराबर आई टू आई पर पावर टू और ये आर टी है। ये समीकरण बारह दशमलव दो एक यानी कि इक्कीस है। आगे है फ्रेंड्स देखिए, इसे जूल का तापन नियम कहते हैं। इस नियम से यह स्पष्ट है कि किसी प्रतिरोधक में उत्पन्न होने वाली ऊष्मा एक यहाँ दिया हुआ है, दिए गए प्रतिरोधक में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के वर्ग के अनुक्रमानुपाती, यहाँ दूसरा है दी गई विद्युत धारा के लिए प्रतिरोधों के अनुक्रमानुपाती तथा तीसरा दिया हुआ है उस समय के अनुक्रमानुपाती होती है जिसके जिसके लिए दिए गए प्रतिरोध से विद्युत धारा प्रवाहित होती है। व्यवहारिक परिस्थितियों में जब एक वैद्युत संधारित्र को किसी ज्ञात वोल्टता के स्रोत से संयोजित करते हैं तो संबंध I बराबर V बटा आर के द्वारा उस संधारित्र से प्रवाहित विद्युत धारा परिकलित करने के पश्चात समीकरण बारह दशमलव इक्कीस का उपयोग करते हैं। हाँ फ्रेंड्स देखिए चित्र दिखाया गया है बारह दशमलव तेरह। विशुद्ध प्रतिरोधक विद्युत परिपथ में अपरिवर्तनशील विद्युत धारा को यहाँ पे दिखाया गया है। इसके बाद दिया गया है उदाहरण बारह दशमलव दस, इसमें दिया हुआ है फ्रेंड्स देखिए, किसी विद्युत स्त्री में अधिकतम तापन दर के लिए 840 वी की दर से ऊर्जा उपभुक्त होती है, 360 वी की दर से उस समय उपभुक्त होती है जब तापन की दर निम्नतम है। यदि विद्युत स्रोत की वोल्टता 220 वोल्ट है तो दोनों प्रक्रमों में विद्युत धारा का प्रतिरोध के मान परिकलित कीजिए। यहाँ दो देखिए हल दिया हुआ है समीकरण बारह दशमलव उन्नीस से। यह जानते हैं कि निवेशी शक्ति P बराबर आई भी, इस विद्युत धारा I बराबर P बटा V। पहला है जब तापन की दर अधिकतम है तब I बराबर आठ सौ चालीस भी बटा दो सौ बीस भी यहाँ बराबर में आ जाएगा तीन दशमलव आठ दो ए यानी कि एम्पियर तथा विद्युत स्त्री का प्रतिरोध यहाँ आर बराबर भी बटा आई जो कि बीस वोल्ट है बटा में तीन दशमलव आठ दो एम्पियर बराबर में संतावन दशमलव छः जीरो ओम आ गया। दूसरा है जब तापन की दर न्यूनतम है तब आई बराबर तीन सौ साठ भी बटा दो सौ बीस भी बराबर में वन दशमलव छः चार एम्पियर आ गया तथा विद्युत स्त्री का प्रतिरोध आर बराबर भी बटा आई बराबर दिया हुआ है दो सौ बीस वोल्ट बटा एक दशमलव छः चार एम्पियर, यहाँ मान आ गया एक सौ चौंतीस दशमलव एक पाँच ओम। आगे फ्रेंड्स देखिए बारह दशमलव ग्यारह इसमें दिया हुआ है दोस्तों, किसी चार ओम प्रतिरोधक से प्रति सेकंड सौ जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर ज्ञात कीजिए। तो इसका हल हो जाएगा एच बराबर दिया हुआ है ऊष्मा यानी कि हीट बराबर सौ जूल, आर बराबर चार ओम, टी बराबर वन सेकेंड, बी बराबर वॉट पूछ रहा है। समीकरण बारह दशमलव इक्कीस से हमें प्रतिरोधों से प्रवाहित विद्युत धारा आई प्राप्त होती है। तो आई बराबर यहाँ दिया हुआ अंडर रूट एच बटा आर टी, तो यहाँ सबका मान रख दिया गया है, तो यहाँ पे पाँच एम्पियर प्राप्त हुआ है। समीकरण बारह दशमलव पाँच से प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर भी प्राप्त होता है। तो ये फ्रेंड्स देखिए यहाँ भी बराबर I R दिया हुआ है, मान रख देंगे पाँच छः गुने चार ओम, तो बराबर बीस वोल्ट यहाँ पे प्राप्त हो जाता है। आगे दिया हुआ फ्रेंड्स प्रश्न है, इसमें तीन प्रश्न दिए हुए हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। पहला, किसी विद्युत हीटर की डोरी क्यों उत्पन्न उत, उत्पत्त हो नहीं होती जबकि उसका तापन अवयव उत्तप्त हो जाता है। दूसरा, एक घंटे में पचास डब्लू विभवांतर से छियानवे हजार कूलम आवेश को स्थानांतरित करने में उत्पन्न ऊष्मा परिकलन परिकलित कीजिए। तीसरा है, बीस ओम प्रतिरोधक की कोई विद्युत स्त्री पाँच एम्पियर विद्युत धारा लेती है, तीस सेकंड में उत्पन्न ऊष्मा परिकलित कीजिए। तो फ्रेंड्स चलते हैं, इसका हम लोग उत्तर देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स हम लोग का यहाँ क्वेश्चन नंबर एक है, किसी विद्युत हीटर की डोरी क्यों उत्तप्त हो, नहीं होती जबकि उसका तापन अवयव उत्तप्त हो जाता है। तो यहाँ दिया हुआ है फ्रेंड्स उत्तर, हम जानते हैं कि सूत्र एच बराबर आई स्क्वायर आर टी से यहाँ पे एच समानुपाती आर तापन अवयव का प्रतिरोध हीटर की डोरी से काफ़ी अधिक होता है, अतः इसमें काफ़ी अधिक मात्रा में ऊष्मा निकलती है जिससे यह उत्तप्त हो जाता है, डोरी नहीं। क्वेश्चन नंबर दो है, एक घंटे में पचास भी विभवांतर से छियानवे हजार कूलम आवेश को स्थानांतरित करने में उत्पन्न ऊष्मा परिकलित कीजिए। तो फिर इसका उत्तर हो जाएगा, दिया है समय टी बराबर एक घंटा बराबर छत्तीस सौ से दिया हुआ है भी बराबर पचास भी और क्यू बराबर छियानवे हजार। तो फ्रेंड्स हम लोग जानते हैं कि W बराबर एच बराबर भी क्यू बराबर यहाँ दिया हुआ है पाँच पचास हज़ार गुने छियानवे हज़ार। तो यहाँ पर जो है इतना यहाँ पर जूल हो जाएगा। आगे है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर तीन है, बीस ओम का प्रतिरोधक की कोई विद्युत स्त्री पाँच एम्पियर विद्युत धारा लेती है तो तीस सेकंड में उत्पन्न ऊष्मा परिकलित कीजिए। तो आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, देखिए इसका उत्तर आर बराबर बीस ओम, आई बराबर पाँच और टी बराबर तीस सेकंड। तो हम जानते हैं देखिए एच बराबर आई स्क्वायर आर टी मान रख देंगे, आई का मान यहाँ पाँच का स्क्वायर हो जाएगा गुने बीस गुने तीस, तो यहाँ पच्चीस गुने बीस गुने तीस बराबर यहाँ हो जाएगा पंद्रह हजार जूल, यहाँ पे पंद्रह के जी लिख सकते हैं, अतः ऊष्मा की मात्रा पंद्रह के जी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोगों ने तीनों प्रश्नों का उत्तर देख लिया। फ्रेंड्स हम लोग चलते हैं आगे का टॉपिक पे। अब देखिए फ्रेंड्स आगे का टॉपिक है विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के व्यवहारिक अनुप्रयोग। इसमें दिया हुआ है फ्रेंड्स, किसी चालक में ऊष्मा उत्पन्न होना विद्युत धारा का अवश्यंभावी परिणाम है। बहुत सी स्थितियों में यह अवांछनीय होता है क्योंकि वह उपयोगी विद्युत ऊर्जा के को ऊष्मा में रूपांतरित कर देता है। विद्युत परिपथों में अपरिहार्य तापन परिपथ के अवयवों के ताप में वृद्धि कर सकता है, जिससे उनके गुणों में परिवर्तन हो सकता है। विद्युत इस्त्री, विद्युत तंदूर, विद्युत केतली तथा विद्युत हीटर जूल के तापन पर आधारित कुछ सुपरिचित युक्तियाँ हैं। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, विद्युत तापन का प्रयोग प्रकाश उत्पन्न करने में भी होता है, जैसा कि हम विद्युत बल्ब में देखते हैं। यहाँ पर बल्ब के तंतु को उत्पन्न ऊष्मा को जितना संभव हो सके रोके रखना चाहिए ताकि वह अत्यंत तप्त होकर प्रकाश उत्पन्न करे। इससे इतने उच्च ताप पर पिघलना नहीं चाहिए। बल्ब के तंतुओं को बनाने के लिए टंगस्टन, इसका गलनांक होता है तैंतीस सौ अस्सी डिग्री सी का उपयोग किया जाता है। फ्रेंड्स ये यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम में आने वाला है कि बल्ब के तंतुओं को बनाने के लिए कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है या किस तार का बनते हैं, तो ये टंगस्टन हो जाएगा। और इसका जो गलनांक दिया हुआ है तीन हज़ार तीन सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड है का उपयोग किया जाता है, जो उच्च गलनांक की एक बल्ब धातु है। विद्युत रोधी टेक का उपयोग करके तंतु को यथासंभव ताप विगलित बनाना चाहिए। प्रायः बल्बों में रासायनिक दृष्टि से अक्रिय नाइट्रोजन तथा आर्गन गैस भरी जाती है। ये भी पूछा जाता है फ्रेंड्स कि विद्युत बल्बों में कौन सी गैस भरी जाती है। तो यहाँ देखिए रासायनिक दृष्टि से अक्रिय गैस जो है नाइट्रोजन तथा आर्गन गैस भरी जाती है, जिससे उसके तंतु की आयु में वृद्धि हो जाती है। तंतु द्वारा उपभोक्त ऊर्जा का अधिकांश भाग ऊष्मा के रूप में प्रकट होता है, परंतु इसका एक अल्प भाग विकिरित प्रकाश के रूप में दृष्टिगोचर होता है। जूल का तापन और सामान्य उपयोग विद्युत परिपथों के उपयोग होने वाला फ्यूज है। यह परिपथों तथा संधारित्रों की सुरक्षा किसी भी अनावश्यक रूप रूप से उच्च विद्युत धारा को उनसे प्रवाहित न होने देकर करता है। फ्यूज को युक्ति के साथ श्रेणी क्रम में संयोजित करते हैं। फ्यूज किसी किसी ऐसी विद्युत किसी ऐसी धातु अथवा मिश्र धातु के तार का टुकड़ा होता है जिसका उचित गलनांक हो। उदाहरण के लिए एल्यूमीनियम, कॉपर, आयरन, लेड आदि। यदि परिपथ में किसी निर्दिष्ट मान से अधिक मान की विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो फ्यूज तार के ताप में वृद्धि होती है। इससे फ्यूज का ताप पिघल जाता है और परिपथ टूट जाता है। फ्यूज तार प्रायः धातु के सिरों वाले पोर्सेलन अथवा इसी प्रकार के विद्युत रोधी पदार्थ के कार्टिज में रखा जाता है। घरेलू परिपथों में उपयोग होने वाले फ्यूज की अनुमत विद्युत धारा एक एम्पियर, दो एम्पियर, तीन एम्पियर, पाँच एम्पियर, दस एम्पियर आदि होती है। उस विद्युत इस्त्री के परिपथ में जो एक के डब्ल्यू की विद्युत शक्ति उस समय उपभुक्त करती है जब उसे 220 वी पर प्रचालित करते हैं। यहाँ एक हज़ार वी डब्ल्यू दो सौ बीस भी बराबर चार दशमलव पाँच चार ए की विद्युत धारा प्रवाहित होती है। इस प्रकरण में पाँच ए अनुमतांक का फ्यूज उपयोग किया जाना चाहिए। आगे फ्रेंड्स देखिए विद्युत शक्ति, इसको हम लोग देखते हैं। इसमें दिया हुआ आपने अपनी पिछली कक्षाओं में यह अध्ययन किया था कि कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। ऊर्जा के उपभोक्त होने की दर को भी शक्ति ही कहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आगे दिया हुआ है समीकरण बारह दशमलव इक्कीस से हमें किसी विद्युत परिपथ में उपभुक्त अथवा क्षयित विद्युत ऊर्जा की दर प्राप्त होती है। इससे विद्युत शक्ति भी कहते हैं। शक्ति P को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। यहाँ देखिए फ्रेंड्स P बराबर दिया हुआ है वी आई अथवा P बराबर दिया हुआ आई स्क्वायर आर बराबर यहाँ दिया हुआ we square बटा आर. तो यहाँ दिया हुआ फ्रेंड्स विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक वाट है। ये भी पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या है, तो वाट इसका आंसर होगा वाट। इसको डब्ल्यू से डिनोट किया जाता है।
यह उस युक्ति द्वारा उपभुक्त शक्ति है जिसे उस समय एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है जब उसे वन विभवांतर पर परिचालित कराया जाता है। इस प्रकार यहाँ एक बाट बराबर एक वोल्ट गुने एक एम्पियर बराबर में आ जाएगा एक भी ए। आगे दिया हुआ है, वाट शक्ति का छोटा मात्रक है, अतः वास्तविक व्यवहार में हम इसके काफ़ी बड़े मात्रक किलोवाट का उपयोग करते हैं। एक किलो वाट बराबर यहाँ एक हज़ार वाट के बराबर होता है। चूँकि विद्युत ऊर्जा शक्ति तथा समय का गुणनफल होती है, इसीलिए विद्युत ऊर्जा का एक मात्रक वाट घंटा है। जब एक वाट शक्ति का उपयोग एक घंटे तक होता है तो उपभोक्त ऊर्जा एक वाट घंटा होती है। विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच है, जिसे सामान्य बोलचाल में यूनिट कहते हैं। यहाँ फ्रेंड्स हम लोग घर में भी बिजली जो यूज होती है उसे हम लोग बोलते हैं कि कितना यूनिट यूज हुआ, तो यही है मात्रक किलोवाट घंटा है जिसे हम लोग यूनिट कहते हैं। तो यहाँ देखिए वन के डब्ल्यू एच बराबर एक हज़ार वाट गुने छत्तीस सौ सेकेंड, तो यहाँ तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः बाट सेकेंड, तो बराबर तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः जूल यहाँ आ गया। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, यह भी जानिए, यहाँ देखिए लिखा हुआ है, बहुत से लोग यह सोचते हैं कि किसी विद्युत परिपथ में इलेक्ट्रॉन उपभोक्त होते हैं, यह गलत है। हम विद्युत बोर्ड अथवा विद्युत कंपनी का विद्युत बल्ब, विद्युत पंखे तथा इंजन आदि जैसे विद्युत संयंत्रों से इलेक्ट्रॉनों को गति देने के लिए प्रदान की जाने वाली विद्युत ऊर्जा का भुगतान करते हैं। हम अपने द्वारा उपभोक्त ऊर्जा के लिए भुगतान करते हैं। आगे दिया हुआ फ्रेंड्स उदाहरण बारह दशमलव बारह, इसमें दिया हुआ है कोई विद्युत बल्ब दो सौ बीस यहाँ भी के जनित्र से संयोजित है। यदि बल्ब से जीरो दशमलव पाँच जीरो ए विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो बल्ब की शक्ति क्या है। तो यहाँ पे हल दिया हुआ है फ्रेंड्स, देखिए P बराबर दिया हुआ वी आई दो सौ बीस भी गुने जीरो दशमलव पाँच जीरो ए बराबर एक सौ दस जे बटा एस। आगे दिया हुआ फ्रेंड्स एक सौ दस वाट। आगे दिया हुआ है उदाहरण बारह दशमलव तेरह, इसमें दिया हुआ है चार सौ वाट अनुमत का कोई विद्युत रेफ्रिजरेटर आठ घंटे या दिन चलाया जाता है तो तीन रुपये प्रति के डब्ल्यू एच यानी कि यूनिट की दर से इसे तीस दिन तक चलाने के लिए ऊर्जा का मूल्य क्या है। तो फ्रेंड्स इसका हल दिया, तीस दिन में रेफ्रिजरेटर द्वारा उपभोक्त कुल ऊर्जा बराबर दिया हुआ है चार सौ वाट गुने आठ दशमलव जीरो घंटे या दिन गुने तीस दिन। तो गुना करके यहाँ देखिए फ्रेंड्स आ गया छियानवे के डब्ल्यू एच। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, इस प्रकार तीस दिन तक रेफ्रिजरेटर को चलाने में उपभोक्त कुल ऊर्जा का मूल्य जो है यहाँ छियानवे के डब्ल्यू एच, इसको यूनिट बोल सकते हैं, गुने तीन दशमलव जीरो जीरो के डब्ल्यू एच रुपये बराबर यहाँ दो सौ अट्ठासी रुपये यहाँ आ गया आंसर। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स प्रश्न है, पहला है विद्युत धारा द्वारा प्रदत्त ऊर्जा की दर का निर्धारण कैसे किया जाता है। कोई विद्युत मोटर 220 वी के विद्युत स्रोत पाँच दशमलव जीरो ए विद्युत धारा लेता है, मोटर की शक्ति निर्धारित कीजिए तथा दो घंटे में मोटर द्वारा उपभोक्त ऊर्जा का परिकलित कीजिए। तो फ्रेंड्स इसका उत्तर हम लोग देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स हम लोग का पहला क्वेश्चन है, प्रश्न एक, विद्युत धारा द्वारा प्रदत्त ऊर्जा की दर का निर्धारण कैसे किया जाता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा विद्युत धारा द्वारा प्रदत्त ऊर्जा की दर का निर्धारण किसी युक्ति या यंत्र द्वारा प्रति सेकंड में किए गए कार्य के आकलन द्वारा किया जाता है। ऊर्जा की दर बराबर किया गया कार्य बटे लिया गया समय। तो फ्रेंड्स दूसरा प्रश्न है, कोई विद्युत मोटर 220 वी के विद्युत स्रोत से पाँच दशमलव जीरो ए विद्युत धारा लेता है, मोटर की शक्ति निर्धारित कीजिए तथा दो घंटे में मोटर द्वारा ऊर्जा का परिकलित कीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे उत्तर हो जाएगा इसका V बराबर दो सौ बीस भी दिया हुआ, आई बराबर पाँच दशमलव जीरो ए, पी बराबर भी आई और पी बराबर इसका मान रख देंगे दो सौ बीस गुने पाँच दशमलव जीरो ए, तो पी बराबर आ जाएगा ग्यारह सौ वाट मोटर की शक्ति ये हो जाएगा फ्रेंड्स। और उपभोक्त ऊर्जा बराबर हो जाएगा शक्ति गुने समय, तो इसका मान रख देंगे ग्यारह सौ वाट गुने दो गुने छत्तीस सौ सेकेंड। तो मान यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे इसका आ जाएगा जूल में सेवन दशमलव नाइन टू गुने दस पर पावर तीन यहाँ पे के जी यहाँ पे आंसर आ जाएगा। अतः मोटर द्वारा उपभोक्त ऊर्जा है जो सेवन दशमलव नौ दो गुने दस पर पावर तीन यहाँ पे के जी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड्स देखिए आगे, अब देखिए फ्रेंड्स आगे दिया हुआ है प्रश्न के बाद दिया हुआ है आपने क्या सीखा। तो फ्रेंड्स देखिए हम लोग इसको भी कर लेते हैं। हम लोगों ने यहाँ पे ना भी दिया हुआ है, हम लोग सीख चुके हैं। दिया हुआ है किसी चालक में गतिशील इलेक्ट्रॉनों की विद्युत धारा की रचना करती है। परिपाटी के अनुसार इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की दिशा के विपरीत दिशा को विद्युत धारा की दिशा मानी की दिशा जो है माना जाता है। दूसरा है विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर है। आगे है किसी विद्युत परिपथ में इलेक्ट्रॉनों को गति प्रदान करने के के लिए किसी सेल अथवा बैटरी का उपयोग करते हैं। सेल अपने सिरों के बीच विभवांतर उत्पन्न करता है। इस विभवांतर को वोल्ट यानी कि भी में मापते हैं। आगे दिया हुआ है प्रतिरोध एक ऐसा गुणधर्म है जो किसी चालक में इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह का विरोध करता है। यह विद्युत धारा के परिमाण को नियंत्रित करता है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम है। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, ओम का नियम किसी प्रतिरोध के सिरों के बीच जो है विभवांतर उसमें प्रवाहित विद्युत धारा के अनुक्रमानुपाती होता है, परंतु एक शर्त यह है कि प्रतिरोधक का ताप समान रहना चाहिए। आगे है फ्रेंड्स, किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई पर सीधे उसकी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर प्रतिलोमत निर्भर करता है और उस पदार्थ की प्रकृति पर भी निर्भर करता है जिससे वह बना है। श्रेणी क्रम में समायोजित बहुत से प्रतिरोधों का तुल्य प्रतिरोध उसके व्यष्टिगत प्रतिरोधकों के योग के बराबर होता है। आगे आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, देखिए पार्श्व पार्श्व क्रम में समायोजित प्रतिरोधकों के समुच्चय का तुल्य प्रतिरोध आरपी निम्नलिखित संबंध द्वारा व्यक्त किया जाता है। वन बटे आर पी बराबर वन बटे आर प्लस वन बटे are two plus one बटे आर थ्री. किसी प्रतिरोधक में क्षयित अथवा उपभुक्त ऊर्जा को इस प्रकार व्यक्त किया जाता है, डब्लू बराबर भी गुने आई गुने टी। आगे है फ्रेंड्स, देखिए दिया हुआ विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक वाट है। जब एक एम्पियर विद्युत धारा एक वोल्ट विभवांतर पर प्रवाहित होती है तो परिपथ में उपभोक्त शक्ति एक वाट होती है। आगे विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक किलोवाट घंटा है, इसको के डब्ल्यू एच कहते हैं। के डब्ल्यू एच बराबर यहाँ इतना देखिए जूल दिया हुआ है जो कि तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर सिक्स जूल दिया हुआ है फ्रेंड्स। इसके बाद है अभ्यास, जो कि फ्रेंड्स अभ्यास हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, उसमें हम लोग पूरे अभ्यास प्रश्न को सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में अभ्यास प्रश्न के उत्तर के साथ।